नमस्कार दोस्तों, आइए देखते हैं कि कल मार्केट कैसे कामकाज कर सकती है, लेकिन उससे पहले disclaimer, video education learning purpose के लिए है। मेरी तरफ से कोई बाय सेल का रिकमेंडेशन नहीं है। कुछ भी खरीदने बेचने से पहले अपने फाइनेंशियल एडवाइजर की मदद ले लीजिएगा, क्योंकि आपको होने वाले प्रॉफिट लॉस के लिए मैं, मेरा चैनल किसी भी तरह से जिम्मेवार नहीं है। <clears throat> Retailer bullish, F I I slight bearish, pros bearish, D I I bullish. ये है आज का डाटा। नेट नेट बेसिस पे रिटेलर ने इंडेक्स में लॉन्ग बढ़ाया है, पंद्रह हज़ार कंट्रैक्ट हो गए उसके पास। D I I fifty five thousand one hundred nine contract है, नंबर में कोई चेंज नहीं है। Forty six thousand four forty nine contract F I I के पास है और seven thousand one hundred eighty contract pros right करके गया। कॉल साइड पे रिटेलर के पास five thousand one hundred twenty seven contract है, नंबर इसने बढ़ाया है, लॉन्ग खेल के गया। One lakh twenty eight thousand six fifty six contract F I I के पास हैं, इन्होंने कोई बड़ा आज मेजर गेम नहीं खेली। आठ सौ उन्नीस eight hundred nineteen contract D I I के पास है, one lakh thirty four thousand six hundred two contract pros right करके गया, बेच के गया। और मैक्सिमम कंट्रैक्ट इसमें से सारे एफ आई आई के पास, और F I I bullish position लेके चल रहा है, लेकिन वीकली बेसिस पे रिटेलर ने अपनी आज काफ़ी अच्छी बुलिश पोजीशन बनाई है। पुट में two lakh sixty four thousand nine forty five contract, two lakh ten thousand contract F I I के पास है, इसमें से नंबर इन्होंने बढ़ाया है पुट में। Eighteen thousand nine fifty eight contract pros right करके गया, जो इसने तेजी की है। Seventy three thousand seven twenty seven contract D I I के पास भी हैं। और आज आपने देखा कि पुट और कॉल दोनों में ही पिटाई हुई है। <clears throat> तेरह लाख बयालीस हज़ार, thirty lakh forty two thousand contract retailer के पास लॉन्ग साइड में है, sixteen lakh sixteen thousand contract D I I के पास लॉन्ग शॉर्ट साइड में है, एक लाख कंट्रैक्ट एफ I I के पास है। नंबर ये फिफ्टी परसेंट से ज़्यादा इन्होंने बेच दिया है जो इन्होंने लॉन्ग किए थे। One lakh seventy three thousand five fifty contract pros के पास हैं जो लॉन्ग साइड पे है। चलते हैं दोस्तों बाकी पैरामीटर्स के ऊपर। आज एफ I I ने आठ सौ पचपन करोड़ की सेलिंग की है, सामने से डी I I ने भी एक सौ पंद्रह करोड़ की सेलिंग ही की है, मतलब बाइंग किसी ने भी नहीं। और S G X Nifty flat है, यू एस मार्केट पॉजिटिव चल रहे हैं, इंडेक्स फ्यूचर पॉजिटिव है इनके इनफैक्ट, और यू यूरोपियन भी पॉजिटिव है, एस जी एक्स निफ्टी भी पॉजिटिव है। अब दोस्तों निफ्टी की क्लोजिंग हुई है अठारह हज़ार तीन सौ आठ के लेवल पे, eighteen thousand three hundred eight पे। आप देख सकते हो काल में तो फिर थोड़ी बहुत बढ़त हुई है, बट पुट में आज जो है अच्छी खासी खराबी हुई है। अठारह हज़ार तीन सौ पे नाइन्टी फोर थाउजेंड कंट्रैक्ट है कल के लिए। जो रेंज बन सकती है वो नीचे की तरफ अठारह हज़ार दो सौ बन सकती है, जहाँ पे eighty eight thousand contract put side में है। और यहाँ पे आप देखो थोड़ी सी अनवाइंडिंग हुई है। उसके बाद थर्टी अठारह हज़ार एक सौ सिक्सटी सेवन थाउजेंड कंट्रैक्ट है, इक्कीस हज़ार यहाँ आज जुड़े हैं।
और अठारह हज़ार चार सौ पे एटी थ्री थाउजेंड कंट्रैक्ट है। इनफैक्ट तीन सौ पे ही नाइन्टी फोर थाउजेंड कंट्रैक्ट है। तेईस हज़ार कंट्रैक्ट यहाँ पे आज जो है ये राइटिंग हुई है और ये राइटिंग हमारे जो है प्रॉस बेच के गए हैं, रिटेलर खरीद के गए हैं। तो एक्शन क्या हो सकता है? अठारह हज़ार दो सौ नीचे तो फिलहाल सपोर्ट है और <clears throat> 200 के नीचे जाने पे ही जो है मार्केट ख़राब हो गई। मतलब स्पॉट आपको 18,180 के नीचे जाएगा तब थोड़ी सी खराबी करता हुआ नजर आएगा और इमीडिएट बेसिस पे 18,140 जो है वो बहुत अच्छी सपोर्ट है। तीन चार ट्रेडिंग सेशन में एक दिन भी जो है इस सपोर्ट को निफ्टी फ्यूचर ने वायलेट नहीं किया, तो आपको यही अपना समझना चाहिए। और उसके बाद 18,050 दूसरी सपोर्ट है। इतनी जल्दी अभी निफ्टी स्लिप नहीं होगा, ये आप मान के चल सकते हैं, निश्चिंत रह सकते हैं। और अगर कोई भी डिप आता है तो आप बाय कर सकते हैं। 18,200 नीचे और 18,400 ऊपर की तरफ, ये एक रेंज है। और आप देखिए यहाँ पे एक लाख के लगभग कंट्रैक्ट है 18,300 पे। अगर कल कोई 50-70 पॉइंट का गैप अप मिल जाता है तो आपके पास तकरीबन डेढ़ लाख पचहत्तर लाख शेयर शॉर्ट हो जाएंगे, जो अठारह चार सौ तक निफ्टी को ले जाएंगे। बाकी का एक्शन लाइव मार्केट में देखने वाला है, जो अभी डाटा पे आपको जो है नहीं समझ में आ सकता। रीज़न भारी भरकम पोजीशंस बन जाती हैं। और आज पहला दिन था इस वीक की जो एक्सपायरी का, तो आप देखोगे अगले दो दिन काफ़ी गहमा गहमी रहेगी, दोनों तरफ आपको हैवी पोजीशंस बनती हुई नजर आएंगी ट्रेडर्स और प्रॉस की तरफ से। तो नीचे अगर कोई डिप मिलता है तो बाय करके चल सकते हो। प्रॉफिट बुकिंग 18,400 के लेवल के आसपास आपको कर लेनी चाहिए अगर आप लॉन्ग पोजीशन में हैं। और अगर आप मंथली होल्ड कर रहे हैं तो आपको दोस्तों अभी बिंदास होल्ड करना चाहिए या डिप में अगले महीने की कॉल ऐड करके चलो। मेरा बायस ये है कि ऑल टाइम हाई शायद इसी हफ्ते दिखा दे और फॉलोड बाय क्या होगा, फॉलोड बाय कहीं ना कहीं निफ्टी 18,700 19,000 की लेवल की तरफ जानी चाहिए बजट से पहले। कोई भी अब खराबी होगी मार्केट में वो बजट के बाद ही होगी, बजट से पहले ऐसी खराबी हो कोई बहुत बड़ी मंदी है ऐसा मैं मानता नहीं हूँ। दूसरा एल आई सी का I P O वो भी आना है, और अगर अभी ही मार्केट में खराबी आ गई तो इसका मतलब ये हो जाएगा कि छोटे निवेशक जिनसे एक से सवा लाख करोड़ रुपए मार्केट से उठाना है वो भाग जाएंगे मार्केट से। जैसे आपने देखा कि पीछे जब 18,600 से 16,400 गई थी तो कितनी नेगेटिव बातें मार्केट में शुरू हो गई थी, 15,000 14,000 तक के लेवल थे। तो ऐसी परिस्थिति में जो छोटा निवेशक है वो भाग जाता है मार्केट से, डर जाता है, तो उसको भी अभी संभाल के रखना है, उसकी जेब से पैसा भी निकालना है। तो इतनी बड़ी खराबी हो जाए मुझे लगता नहीं है। अठारह हज़ार जो है काफ़ी अच्छा सपोर्ट का लेवल है, मंथली भी है वीकली भी है। और जैसे जैसे आप मंथली की तरफ बढ़ रहे हो तो ये आपको सपोर्ट और भी इंटैक्ट होती हुई नजर आ रही है। अब आप देखो एक लाख कंट्रैक्ट जो है अठारह अठारह हज़ार के स्ट्राइक पे ही हैं, ये वीकली पे है और मंथली पे भी ऑलमोस्ट अच्छा खासा ओपन इंटरेस्ट है। इसलिए क्या है, जैसे जैसे मार्केट ऊपर जाएगी आपको निफ्टी में और शॉर्ट्स क्रिएट होते हुए नजर आएंगे, तो वो जो है निफ्टी को ऊपर ले जाने में सहायता देंगे। तो अठारह हज़ार दो सौ, अठारह हज़ार चार सौ, चार सौ पचास ये रेंज कल के लिए रह सकती है। अब banknifty, banknifty ने तीन चार दिन से पकाया, इसका मतलब ये है कि banknifty जो है आने वाले एक आध दिन में ट्रेडिंग सेशन में तेजी दिखा सकती है। अड़तीस हज़ार दो सौ सोलह इनफैक्ट आज इसने दिखाने की कोशिश की थी, बट वही अच्छे रिजल्ट आएंगे तो नेगेटिव रिएक्शन होगा बाजार का। तो कल के लिए जो रेंज है अड़तीस हज़ार से लेके उनतालीस हज़ार, ये एक हज़ार पॉइंट की रेंज है। रेजिस्टेंस जो है अड़तीस हज़ार पाँच सौ के ऊपर ही है, तो यहाँ पे भी अड़तीस हज़ार छः सौ के ऊपर अगर मार्केट निकलेगी, banknifty निकलेगी, तब जाके ये दो तीन सौ पॉइंट का जो है अपसाइड जो है तेज़ी से दिखा सकती है, जो अड़तीस हज़ार आठ सौ, अड़तीस हज़ार नौ सौ तक banknifty को ले जा सकती है। और मेरा बायस है कि, है कि एक बार के लिए इस वीक में आपको थर्टी नाइन थाउजेंड के दर्शन दोबारा से होने चाहिए। और नीचे की तरफ अड़तीस हज़ार सपोर्ट है, इसके नीचे अगर निफ्टी banknifty जाएगी अड़तीस हज़ार के नीचे तो सैंतीस हज़ार सात सौ, सैंतीस हज़ार आठ सौ एक लेवल है जहां पे फिर से एक्यूमुलेशन होगी, फिर इसका बाउंस काफ़ी अच्छा आएगा। तो कोई भी अगर गैप अप यहाँ पे मिलता है अड़तीस हज़ार छः सौ, सात सौ जो आज के हाई के आसपास है, <clears throat> वहाँ पे एक बार आप शॉर्ट कर सकते हो। लॉन्ग कहाँ करना है, अड़तीस हज़ार के आसपास मिलती है तो लॉन्ग करके चल सकते हो। और banknifty अभी शायद कल का भी सेशन जो है वो रेंज मोड दिखा, लेकिन मुझे ऐसा लग रहा है कि चार ट्रेडिंग सेशन से banknifty ना ही नीचे की तरफ अड़तीस हज़ार तोड़ रही है, ना ही ऊपर की तरफ अड़तीस हज़ार पाँच सौ, छः सौ का लेवल जो है वो क्रॉस कर रही है। तो कल शायद एक सेशन हो सकता है कि शायद ऊपर की तरफ अटैम्प्ट करने की कोशिश करे। वो क्यों हो सकती है? आ, क्योंकि यहाँ पे अगर आप देखोगे काफ़ी अच्छे शॉर्ट हो गए हैं, अड़तीस हज़ार से लेके अड़तीस हज़ार पाँच सौ तक, एक लाख के लगभग ये है, एक लाख चालीस, एक लाख अस्सी, एक लाख अस्सी, दो लाख, दो लाख और पचास, दो लाख पचास हज़ार, दो लाख साठ हज़ार, दो लाख साठ हज़ार कंट्रैक्ट हैं जो मोटा माटी बनते हैं आपके तिरपन लाख शेयर। तो banknifty में अगर अड़तीस हज़ार पाँच सौ के ऊपर, छः सौ के ऊपर निकल के ट्रेड किया तो पचास से तिरपन लाख शेयर जो है वो शॉर्ट हो जाएंगे और वो उनकी शॉर्ट कवरिंग जो है कहीं ना कहीं banknifty को दो तीन सौ पॉइंट का ऊपर की तरफ मूव दिखा सकती है। और इसके आसपास, इस लेवल के आसपास जो है एक बार के लिए पुट जरूर ट्राई करनी चाहिए, क्योंकि आ, इस लेवल के ऊपर निकल के सस्टेन करेगी अड़तीस हज़ार आठ सौ, उनतालीस हज़ार के लगभग, मुझे ऐसा नहीं लग रहा। रीज़न काफ़ी भारी भरकम यहाँ पे भी शॉर्ट है, यहाँ पे भी राइटिंग है कॉल साइड पे, तो ये जो राइटर्स हैं ये ज़रूर कोशिश करेंगे इस लेवल को डिफेंड करने की, और ये पुट ख़राब करने की कोशिश जो है बड़े प्लेयर कर सकते हैं। आने वाले दिनों में आठ सौ की पुट अस्सी रुपये में रह जाए तो इसमें आपको सरप्राइज नहीं होना चाहिए।
तो थर्टी एट थाउजेंड नीचे की तरफ, थर्टी नाइन थाउजेंड ऊपर की तरफ, ये रेंज जो है मार्केट की रह सकती है। बाकी लाइव मार्केट में कुछ भी नजर आएगा तो टेलीग्राम चैनल पे मैं अपडेट करने की कोशिश जरूर करूंगा। इसी के साथ दोस्तों ये वीडियो मैं यहीं ख़त्म करने ज़्यादा चाहता हूँ। उम्मीद करता हूँ कि इस एनालिसिस के बेसिस पे आपको ट्रेड लेने में सहायता मिले और आप ढेर सारा प्रॉफिट घर लेके जाओ। मेरे वह दोस्त जो ANGEL BROKING, five PAISA, UPSTOX, S S online किसी भी डिस्काउंट ब्रोकर के साथ अपना अकाउंट ओपन करना चाहते हैं, डिस्क्रिप्शन में दोस्तों मैंने लिंक दे रखा है, लिंक को क्लिक करके अकाउंट ओपन कर लीजिए और हो सके तो एक बार के लिए डिटेल भी मेरे साथ जरूर शेयर कर लीजिएगा। वीडियो करता हूँ खत्म। नमस्कार, जय हिंद।